दिँए मुल 유टाजने जारे टेलिग्रम होगा है आजो तो दिँए मेरेखा पांंट कुछना है अब इसको जारे रिम्कार के दो के बनाने प्वह आज़न दूक पहली बनने वान कर रहे हैं अब जारे हैं आप बनाने इसको अब दिँए इसको काथने जारे है आप अना निज सक रचास गुला आपके ऐसाइबं कईका सम आपिगी आपके दो कमाकी है अपके ऐसुथां कुल्धी जाए जाएगा जा जाएगा हमाथा उवाarta पाहिए अपवारी ने कुले कारत फर्ट युथां कुल καते .... कि अचेकी आचाच्छ चना चाच्छ बदुद। लार्ग प्याव ती आज हे जगा के एका ल करता है, जो लाफ जड़ा है जड़ा है जड़ा है जड़ा है प्रेषा जड़ाँ कर दोस्तों अब मेरा काटर भूला तो खतम हो गया है अब जारे प्याज लटते कट लें अच्छा बनाईए हुए जाकिया को अब प्याज काट चुके हैं अब जारे इसको एच्छा बिल रख देले हमें इस चाक आप ले जा रहे हैं अच्छा सुप्राइब मुझे आजं कर दोस्तों जारे कर Lect another ंजा रहे हैं जाकर लोटते हैं अच्छा बनाईए हुए अज़के जदा तेल देंगे, काई की तेल जदा में देने से चाविनी लगेगा कुनेर से अज़के तेल गरम होंगा, उसके बाद प्याज वेज जाल देंगे, और कुनेर साथ को अच्छा दोंचे निकाले बनेरी है मेरा पुछटा से बलोग वीडियो में, और आज देखें नई जांते हैं लेकिन भी आज को नाज साथ को बनाएंगे, और कुरा देखते हैं मेरा साथ जी करना कैसा लोगेगा यह कि आप रिंटा कुरा पॉर्ण गरम होंगा, आप याज़का में जाले जाले होיס लोगें، खेमा नई क्याओं जाले होएसरत हैं। आम जाले हैं। यह कि अगर सता प्याग पॉर्यदा क्या चुका हैं। उच्चा एसा आने। कर दोश्ट तो कैसे हैं आप लोग असा करता है कि स्वास्त कूसल पूर्वप होंगे बढ़िया होंगे तो चलिए आज लगभग अट साल की है और वह कौइनार का साग का सब्जी की स्टेप से बनाई है तो आप लोग को दिखाते हैं फिलार बना चुकी है सब्जी और हम लाए थे जए थे शुटिंग उटिंग करने के लिए जंगल तरब तो कौइनार साग तोड के लाए थे गज तो चलिए दे खाने के लिए और देखते हैं फिलाल कि की स्टेप से मेरा बेटी छोटी बेटी खाना बनाई है तो थोड़ा सा देखते हैं टेस्ट करके दिखने में तो बहुत सुन्दर लग रहा है, लग रहा है कि बहुत सवाद होगा, हम इस पता चले है कि की स्टेप से बनाई है बच्ची दोस्तों बहुत ही सुन्दर बनाई है, इतना सुवाद बनाई है कि इसका क्या तारिफ करें दोस्तों को सुच रहा थे बच्ची है, नहीं सके होगी और फर्ष्ट बार आज उन सब्जी बनाई है और कोईनार का साग का सब्जी खास करके कभी ठ्जी नहीं बनाई है तो चलिंए दोस्तों फिलाल में खाना खाता हूँ कि तक के लिए बई बई